आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत Video Solutions पाओ। Download now.
Question is differentiated between the following Rabi and kharif crops. देखो हमें यहाँ पे क्या करना है बच्चा, डिफरेंट करना है, डिफरेंशिएट करना है किस किस को, रबी एंड खरीफ की क्रॉप्स को, ठीक है। तो यहाँ पे हम बात करेंगे किसकी, रबी की, और यहाँ पे बात करेंगे हम खरीफ की, खरीफ की, ठीक है। तो बच्चा इनका जो मेन डिफरेंस होता है, फर्स्ट डिफरेंस यहाँ पे क्या हो जाएगा कि जो खरीफ की जो फसल, सॉरी रबी की जो फसलें होती है बच्चा, इनको हम क्या बोलते हैं, विंटर क्रॉप्स भी बोलते हैं। It is called winter crops, ठीक है। Then जो हमारी रबी की फसल होती है, ठीक है, इनको हम यहाँ पे क्या, ये जो हमारी कब इनको सो किया जाता है, इनको विंटर सीजन में। सेकंड जो डिफरेंस है इनका क्या है, इनको सोन कब, विंटर सीजन में, विंटर सीजन में इनको बोया जाता है, ठीक है। विंटर सीजन में इनको बोया जाता है कब से कब तक, September to October, September to October, ठीक है, अक्टूबर। Then यहाँ पे बात कर रहे हैं हम फिर डिफरेंस की कि यहाँ पे जो रबी की जो क्रॉप्स होती है, ठीक है, उनको हार्वेस्ट कब किया जाता है। Third difference is harvested, harvested मतलब कि उनको कब निकाला जाता है, ठीक है। हार्वेस्टेड कब निकाला जाता है बच्चा, इनको हार्वेस्ट किया जाता है अप्रैल एंड जून, मतलब कि जो यहाँ पे जो विंटर सीजन में तो हम इनको बो रहे हैं, ठीक है, जबकि जो समर सीजन आएगा, समर सीजन, समर सीजन, ठीक है, उसमें इनको क्या करेंगे हम निकाल देंगे। तो वो कौन कौन से, अप्रैल से लेकर कब तक निकाल सकते हैं, अप्रैल टू जून तक, ठीक है। इसमें हम क्या कर सकते हैं, इनको हार्वेस्ट कर सकते हैं, ठीक है। एंड रबी की फसल में और क्या बोल सकते हैं हम यहाँ पे कि जो रबी की फसल होती है बच्चा, इनको क्या रिक्वायरमेंट होती है, वाटर की रिक्वायरमेंट होती है, ठीक है, ये तो। बट यहाँ पे हम इसके जो एग्जाम्पल्स की बात करते हैं, एग्जाम्पल वो हमारे यहाँ पे क्या हो जाएंगे बच्चा, example is the wheat, wheat हमारा हो जाएगा, ठीक है। एंड यहाँ पे हमारा कौन सा हो जाएगा बच्चा, ग्राम, ग्राम, पीज, ठीक है। एंड यहाँ पे हमारे क्या हो जाएंगे, एप्पल, ठीक है, पॉम ग्रे, पॉम, पॉम, पॉम ग्रेनेट, बनाना, ये सब क्या है, इसके एग्जाम्पल है। Then यहाँ पे हम बात करेंगे अब बनाना, ठीक है। अब यहाँ पे हमने किसकी बात करी बच्चा, रबी की बात करी। अब यहाँ पे बात करेंगे हम खरीफ की। तो खरीफ की फसलों की जब हम बात करते हैं बच्चा, खरीफ, ठीक है, खरीफ की फसलों की जब हम बात करते हैं तो जस्ट इसका उल्टा होता है, ठीक है। तो यहाँ पे रबी की फसल को हमने कब, यहाँ पे विंटर में उगाया, तो यहाँ पे क्या होगा, इसका जो यहाँ पे जो सीजन होगा इसको हम क्या बोलते हैं बेटा, समर सीजन भी बोल सकते हैं, समर या फिर समर क्रॉप भी हम इनको बोल सकते हैं। It is called summer crops, ठीक है। जो इनका सेकंड डिफरेंस है वो क्या होगा, इनको सोन किया जाता है, मतलब कि जब इनको बोया जाता है, कब बोया जाता है, इनको समर सीजन में बोया जाता है, समर सीजन में इनको बोएंगे, ठीक है। सीजन कब से कब तक, यहाँ पे जो समर सीजन होगा वो कब से कब तक होगा, अप्रैल से लेकर मई तक, अप्रैल से लेकर मई तक, ठीक है। देन यहाँ पे जो थर्ड डिफरेंस है इनका, जो इनको हार्वेस्ट किया जाता है, हार्वेस्टेड कब किया जाता है इनको हार्वेस्ट बच्चा, इनको हार्वेस्ट करेंगे हम विंटर सीजन में, ठीक है। विंटर या रेनी सीजन हम उसको बोल सकते हैं, ठीक है। थोड़ा रेनी सीजन होता है तो वो हमारा कौन सा हो जाएगा बच्चा, it is the September to October, September to October, October, ठीक है। देन यहाँ पे फिर बात करेंगे हम इसके एग्जाम्पल्स की। एग्जाम्पल में हम कौन कौन सा ले सकते हैं बच्चा, यहाँ पे राइस ले लेंगे, मेज ले लेंगे, ज्वार ले लेंगे, ज्वार, लीची, प्लम, ये सब क्या है बच्चा, हमारी खरीफ की फसलें हैं, ठीक है। तो इनका जो basic डिफरेंस है वो क्या हो गया बच्चा, it is called winter crop और it is called summer crop.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।